हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग class 10th math का चैप्टर 1.4 पढ़ने जा रहे हैं। बिना लंबी प्रक्रिया किए बताइए कि निम्नलिखित परिमेय संख्याओं के दशमलव प्रसार शांत या अशांत आवर्ती हैं। तो देखिए, शांत का मतलब है कि अंश में अगर हम हर से भाग देते हैं तो भाग देने पर पूरा पूरा कट जाए, दशमलव में ही कटे तो भाग देने पर पूरा पूरा कट जाता है। तो यहाँ दशमलव प्रसार का है, यानी कि इसका भाग दशमलव में ही जाएगा और दशमलव में पूरा पूरा कट जाता है उसको हम लोग शांत कहते हैं, शांत आवर्ती। अगर भाग देने पर नहीं कटता है तो उसको हम लोग कहते हैं अशांत आवर्ती। जैसे मान लीजिए कि 1/3 है तो 1 में हम 3 से भाग देंगे तो कटेगा नहीं, दशमलव 3 3 3 3 आता जाएगा, तो इसको हम कहेंगे अशांत। लेकिन वही अगर मान लीजिए 2/5 है तो 5 से हम भाग देंगे तो दशमलव 4 आएगा, यानी कि ये पूरा पूरा क्या हुआ, कट गया, तो इसको हम कहेंगे शांत। यानी अंश में हर से भाग देने पर अगर यह पूरा पूरा कट जाता है तो इसको हम लोग कहते हैं शांत, और जो नहीं कटता इसको कहते हैं अशांत। तो यहाँ दशमलव प्रसार कहा है, इसका मतलब कि इसका भाग देने पर दशमलव में आएगा, तो दशमलव में अगर जाके पूरा पूरा कट जाता है तो उसको कहेंगे शांत, दशमलव प्रसार का शांत, और नहीं कटता है तो अशांत आवर्ती। तो चलिए यहाँ देखते हैं, इसका सिंपल मेथड है। यहाँ कहा है ना कि लंबी प्रक्रिया किए बिना, यानी हमको 13 में 3125 से भाग दे के नहीं दिखाना है, क्योंकि यहाँ कहा है बिना लंबी प्रक्रिया के। तो बिना लंबी प्रक्रिया के दिखाने के लिए सबसे सिंपल मेथड देखिए कि हर वाले का गुणनखंड कीजिए, और शांत तभी होगा जबकि इसके गुणनखंड में केवल 2 और 5 हो, या केवल 2 हो या केवल 5 हो। यानी कि हर के गुणनखंड में 2 या 5 या 2 और 5 दोनों हो तो वह शांत आवर्ती होगा। अब देखिए, तो इसका मतलब कि अगर हम इसका गुणनखंड करते हैं इसमें केवल 2 आ जाए या केवल 5 आ जाए या 2 और 5 दोनों आ जाए तो हम कह देंगे कि यह शांत आवर्ती है, भाग देने की ज़रूरत नहीं है। आप अलग से भाग दे के चेक कर सकते हैं कि कट रहा है कि नहीं कट रहा है। लेकिन अगर 2 और 5 के अलावा और कोई भी अंक आ गया, जैसे 3 आ गया, 5 7 आ गया, इस तरह से अगर आता है 11 13, तो कह देंगे कि वह भाग देने पर पूरा पूरा नहीं कटेगा, अशांत आवर्ती होगा, क्योंकि आप अलग भाग देके चेक भी कर लीजिएगा। तो चलिए देखते हैं 13 बटे 31 25, 3125। अब यहाँ पे हम हर वाले का गुणनखंड करेंगे, तो 3125 का गुणनखंड करेंगे तो यह 5 से कटेगा। गुणनखंड तो आप लोग जानते ही हैं, 5 6 के 30, 5 2 10, 5 5 25। फिर यह 5 से काटते हैं 125, फिर 5 से काटेंगे 5 2 10, 5 5 25, फिर 5 से काटेंगे 1, ये नहीं 5 5 25, और फिर 5 से काटेंगे तो 1। अब देखिए 13 बटे इसको 1 2 3 4 5 इतना हो गया। देखिए इसका जो हमने गुणनखंड किया, अभाज्य गुणनखंड, इसमें केवल क्या आ रहा है, 5 आ रहा है। और बताया गया है कि हर वाले के गुणनखंड में 2 आ जाए या 5 आ जाए या दोनों आ जाए तो उसको हम कहेंगे कि वह शांत है। तो इसमें केवल 5 आ रहा है, इसलिए यह शांत है। तो लिखेंगे हर में केवल अभाज्य गुणनखंड 5 है, अतः 13 बटे 3125 का दशमलव प्रसार शांत है। शांत का मतलब कि भाग देने पर पूरा पूरा कट जाएगा। चलिए अगला देखते हैं 17 बटे 8। फिर वैसे ही इसका गुणनखंड कीजिए, तो 8 का गुणनखंड करते हैं तो कितना हो जाएगा, 2 गुणे 2 गुणे 2। इसका मतलब कि हर वाले का हमने अभाज्य गुणनखंड किया तो इसमें केवल क्या आ रहा है, 2। तो बताएं जिसमें 2 या 5 आवे तो वह भाज्य होगा, मतलब शांत होगा। तो हम लिख सकते हैं कि हर में केवल अभाज्य गुणनखंड 2 है, अतः 17/8 का दशमलव प्रसार शांत है।
अब अगला देखते हैं 64/455। तो फिर हम 455 का गुणनखंड कर लेते हैं, हर वाले का ही देखना है। तो यहाँ 5 से काटते हैं तो 5 9 45, 5 1 5, फिर 7 से कट जाएगा 13। तो हम इसको लिख सकते हैं 64/5 गुणे 7 गुणे 13। और बताया गया है कि इसके गुणनखंड में केवल 2 आना चाहिए या 5 आना चाहिए या 2 और 5 दोनों आ सकता है। इसके अलावा अगर कोई भी संख्या हो तो वह अशांत हो जाएगा। तो देखिए इसमें क्या क्या आ गया, 7 और 13 आया है, इसका मतलब कि यह क्या है, अशांत है। तो हर में अभाज्य गुणनखंड 7 और 13 है, अतः 64/455 अशांत आवर्ती है। इतना का दशमलव प्रसार अशांत है, आवर्ती है। चलिए इसका अगला देखते हैं 15/1600। तो फिर हर वाले का हम गुणनखंड करेंगे 1600 का यानी 1600 का, तो यह कट जाएगा 2 8 16 800, फिर 2 से काटेंगे तो 400, फिर 2 से इसको गुणनखंड आप कर लीजिएगा, फिर 2 से काटेंगे तो 100, फिर 2 से काटते हैं तो 50, फिर 2 से काटेंगे तो 2 से 25 हो जाएगा, फिर 5 25 25। अब इसके बाद से देखिए 1 2 3 4 5 6, 6 ठो है, तो इसको 15/2 पे 6 घात लिख सकते हैं इसको। अब 5 दो बार आया है तो 5 पे 2 घात, या ऐसे ही 2 गुणे 2 गुणे 2 6 बार भी लिख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो चलिए देखिए इसमें केवल क्या क्या आ रहा है, 2 और 5। तो जब 2 और 5 आ रहा है इसका मतलब क्या है, यह शांत है। तो लिखेंगे हर में 2 और 5 ही अभाज्य गुणनखंड है, अतः 15/1600 का प्रसार शांत है।
चलिए इसी तरह से अगला हम देखते हैं कि 29/343, तो 29/343 है तो 343 का गुणनखंड कीजिएगा तो आएगा 7 गुणे 7 गुणे 7। तो इसमें क्या है, 2 और 5 तो है ही नहीं, केवल क्या आया है, 7 है। बताया गया है कि इसमें केवल 2 और 5 आना चाहिए, या केवल 2 आ जाए या केवल 5 आ जाए तो भी शांत होगा, लेकिन इसमें क्या आया है, 7 आया है, इसलिए यह अशांत होगा। तो हर में केवल अभाज्य गुणनखंड 7 है, अतः 29/343 का दशमलव प्रसार अशांत आवर्ती है। देखिए आवर्ती का मतलब है कि जब इसमें हम भाग देंगे 29 में 343 का तो वह कटेगा नहीं, और आवर्ती का मतलब कि इसमें एक ही अंक की पुनरावृत्ति होती जाएगी। चलिए अब इसको ऐसे ही देखते चलिए, 23/2 पर 3 घात और 5 पर 2 घात। 2 पर 3 घात को मतलब हम ऐसे भी लिख सकते हैं कि 2 गुणे 2 गुणे 2, 5 पर 2 घात है तो 5 गुणे 5। तो देखिए इसके हर में क्या आया है, केवल 2 और 5 आया है। तो बताया गया कि इसके हर में केवल 2 हो या केवल 5 हो या केवल 2 और 5 दोनों मतलब आया हो, 2 और 5 के अलावा कोई भी अंक ना हो तो हम कह देंगे कि यह शांत है। तो यहाँ हम लिख देंगे कि इसका दशमलव प्रसार क्या है, शांत है। इसी तरह 129/2 पर 2 घात, 5 पर 7 घात, 7 पर 5 घात। तो अब देखिए, 2 पर 5, 2 पर 2 घात है, 5 पर 7 घात है, 7 पर 5 घात है, यानी कि इसके गुणनखंड में क्या आ रहा है, 2, 5 और 7। इसका मतलब कि यहाँ पे 7 आ रहा है और इसी 7 के चलते यह क्या होगा, अभाज्य होगा। आप लोग ऐसे लिखिएगा, अशांत होगा। पूरा लिख लीजिएगा कि इसके 10 गुण हर के गुणनखंड में 7 है, अतः यह प्रसार अशांत होगा। चलिए इसी तरह 6/15 है, तो फिर हम 15 का गुणनखंड करेंगे तो आएगा 3 गुणे 5, और बताएं कि हर में क्या आना चाहिए, 2 या 5 आना चाहिए। तो यहाँ पर क्या है, 3 है, इसलिए इसका भी प्रसार अशांत होगा। 35/50 है तो इसका गुणनखंड करेंगे तो 50 का हो जाएगा 2 गुणे 5 गुणे 5। अब देखिए इसके गुणनखंड में क्या है, 2 और 5 आ रहा है, इसीलिए यह प्रसार शांत होगा, शांत है। अगला है इसी तरह 77 बटे 210। तो देखिए अब यहाँ पे हम 210 का गुणनखंड करेंगे तो आएगा 2 गुणे 3 गुणे 5 गुणे 7। हालांकि इसको डिवाइड भी कर सकते हैं, 7 से काट दीजिए तो 11, 11 बटे 2 गुणे 3 गुणे 5। हालांकि इसको भी काट सकते थे, कोई प्रॉब्लम नहीं। अब देखिए इसके हर में क्या आया, 2 और 3 की और 5 आ रहा है, तो बताया गया है कि 2 और 5 ही आना चाहिए, इसमें ये 3 आ गया है, इसलिए प्रसार क्या है, अशांत है, अशांत आवर्ती है। अशांत आवर्ती का मतलब कि जब भाग देंगे तो यह एक संख्या की पुनरावृत्ति बार बार होती रहेगी।